लुब टो हम लोग विए वन खूर से इंट यह क्या है कि तो सैंटेट एशनि क्या है थे प्लस खूर टू प्लस थे टो स्टै थे प्लस तरी थे जिल्स दाट डाट लेख या है सारे numbers का sum किया गया है cannot be the square आपे natural number except n equal to 1,3 यानि n की value एक और 3 के अलावा जो sm की value आएगी यह डहरा है आपको एक बूख करो कि यह perfect square नहीं हो करता तो हम लोग sm देखते हैं यह क्या factorial 1 plus factorial 2 plus factorial 3 plus dot dot factorial m n equal to 1 आप अगर put करें तो यह क्या जाएगा s1 यानि यह factorial 1 और factorial 1 की value क्या होगी 1 होगी और 1 क्या है perfect square एक तो एक तो एक प्रेस्पायर है ना एक आप इसे लें सबते हैं एक ताबर वो एक ही रहेगा और n बराबर 3 दे देते हैं तो यह क्या हो जाएगा s3 और इसकी value क्या हो जाएगी factorial 1 plus factorial 2 plus factorial 3 n की value जिए 3 रखेंगे तो यह तहां तक जाएगा 3 तक जाएगा तो इसकी value क्या हो जाएगी 1 plus 2 का factorial मतलब 2 इंटो 1 3 का factorial मतलब 3 इंटो 2 इंटो 1 आप इसको यह जोड देंगे 2 एक तीन और 6 एक तीन नौ यह भी perfect square natural number 3 का यह जो कहा है कि n बराबर 1 और 3 उसको हम लोगों ने चेक कर लिया कि n बराबर 1 और 3 पे तो perfect square है अब हम लोग कैसा approach करते हैं इसको हम लोग क्या करेंगे जो यह sum जो आएगा यह हम इसके unit place पे कौन सा number होगा यह हम clear करना चाहते हैं क्योंकि आप यह तो कभी निकाल नहीं पाएंगे इसकी value तो कभी निकाली नहीं जा सकती कि n की value 10 रखेंगे छोटी value रखे तो निकाली जा सकती बड़ी value n की पता नहीं कितनी बड़ी value होगी n कोई भी natural number हो सकता दस करो तो आप कभी इसको factorial वहां के जाके जोड के निकाल नहीं पाएंगे तो इसमें क्या करेंगे हम लोग इसके unit place पे guess करते हैं उसके लिए आप देखें जो यह factorial 5 होता है इसकी value क्या होती है 5 into 4 into 3 into 2 into 1 और आप इसको multiply करेंगे तो यह क्या होगा 1, 20, factorial 5 के बाद क्या आता है factorial 6 factorial 6 क्या होगा 6 into फिर यह चलेगा 5 into 4 into 3 जिसको हमनी क्या लिए 6 into factorial 5 यानि क्या होगे है 6 into 1, 20 यह जो भी आएगा यह 720 होगा हम इसके बाद अगा factorial 7 करेंगे तो यह 7 into 6 into फिर factorial 5, 5, 4, 3 तो फिर यह होगा 42 और यह होगा 120 आप यह रिखते हैं जो multiply करेंगे तो यह जो number आएगा उसके unit place पे क्या आएगा जीरो आएगा जीरो आएगा हमको number से मत्तब नहीं हमको unit place पे मतलब है यानि 5 से start होके आप factorial 8 करेंगे तो क्या होगा 8 into 7 into 6 into आगे जो बचा उसको factorial 5 लिख दे तो आप इसको विए 120 रखेंगे तो जो इसके unit place पे 0 है multiplication में तो यह जो पूरा नमबर आएगा उसके unit place पे यह क्या बना देगा 0 बना देगा यह यानि n की वैलू पर न ग्रेटर दन इकल तो 5 यानि n पाँच यह पाँच से बरा की वैलू जे लिए प्रेक्टोरियल एन इसके unit place पे आएगा एन की वैलू पाँच यह पाँच से बड़ी रखने पे जो भी फैक्टोरियल को लोगे आप उसकी वैलू जो निकालों ने तो क्या आएगा हमको उससे मतलब नहीं हो उसकी unit place पे आएगा जीरो आएगा तो यह clear हो गया तो आप हम लोग एसें को देखते हैं है एसे क्या है पर पार पर पार पर फैसे हम गरिंगे बिन पली बप प्रद किया दान में वह लो यह होगा 1 यह 2 x 1 यह 3 x 2 x 1 यह होगा 4 x 3 x 2 x 1 और plus फैक्टोरियल 5 plus फैक्टोरियल 6 plus फैक्टोरियल 10 इसको ऐसे रख दिना लोह आपर क्या होगा यह 6 इनो 24 चोबिस और नो यह नंबर पूरा जोड़ेंगे इसकी जो वैलू आएगी इसमें सारे नंबर है जिसके यूनिट प्लेस पर जीरो आ रहे हैं अभी हो लोग ने देखा कि एन के वैलू पांच हो या पांच से बड़ी हो कोई भी नेचरो नंबर हो उसके टैक्टूरियल की जो वैलू आएगी उसके यूनिट प्लेस पर जीरो आएगा तो आप बहुत सारे नंबर को एड कर रहे हैं और जिसके यूनिट प्लेस पर जीरो आएगा आब जब तो उसके हुनिट प्लेस पे भी प्यान जो आएगा इसके इम लिधे प्लेस पे जिया सुद g handlar वाफ़ जो नंबर है यानी एक हूं सा नंबर होगा एसन इसे नमबर इन विच इस इनिट प्लेस कंटेंस थ्री यानि इसकी इनिट प्लेस पे तीन आ रहा है और आप किसी नेचलो नमबर से स्क्वायर जब करते हैं तो क्या होता है देखें आप वन के स्क्वायर करेंगे उसके बाद तो क्यों यह गतले करेंगे फोर होगया थिर इसका है करेंगी 64, 9 के ispire करेंगे, 81, 10 के ispire करेंगे, 100, उसके बाद आप 11 के ispire करेंगे, तो 11 बुड़ी 11 करेंगे, तो similar आएगा, उसके unit place पे एक ही आएगा, यानि कोई भी नमबर आपका नेचरल नमबर होगा, उसके unit place पे क्या होगा, जिरो से लेके नौ तब कोई संक्या हो सकती है, त जिसके यूनिट प्लेस पे 0 होगा उसका इस्पाय करोगे तो क्या आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 0 होगा जिसके यूनिट प्लेस पे 1 होगा उसका इस्पाय करोगे तो उसके यूनिट प्लेस पे 1 होगा आदि जसका दो होगा उसके नंबर के प्लेस पर यह तो हमने के नौह आ तो मर्म ततक कर कोई बिश्ञिकन में पोधरेंगे तो सिर्प नहीं आ रहाया थो गलेगा ग्यारा गुले ग्यारा करेंगे तो एक गुले एक ही डिसाइड तरेगा फिर अगला नमबर 12 यानि कोई भी नेचरो नमबर हो तो उसके इमनेट प्लेस पे तो या तो एक होगा या दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो जीरो हो सकता है तो किसी कभी स्क्वायर करेंगे तो क SM is a number in which, SM is a number in which its unit place, its unit place contain 3 तो लिख दीजिए आप एक लाइन आप इस्क्वायर आप एनी नेचरो नमबर दर्नाट इन आए नमबर इसका मजब क्या होगा और आपको एक ऐसी संख्या मिल नहीं जिसका तीन पे इंड हो रहा है तो आप क्या कह सकते हैं कि फार एन ग्रेटर दैं इकल तो 5 SM cannot be the square of the natural number तो इसमें ये क्लाइन ये बचा है आपके हांपे लिख देंगे इसके बाद पार एन ग्रेटर दैं इकल तो 5 SM SM cannot be the square आपके नेचरल नमबर तो पांच और पांच से बड़े के लिए आमने फ्रूब कर दिया वान और थ्री को मुंने कहा ही था क्या बचा टू और फोर एन के बाज़ू तू और फोर आप चेक्ट करके देख लिए उसमें क्या आता है तो अब यहीतर रखते हैं इसके आगे अगले लिक्चर में करेंगे थाइंक्स पर वाचिंग